दोस्तों इस वीडियो हम बात करेंगे request network coin के प्राइस मूवमेंट के बारे में, एंट्री लेवल्स और आने वाले दिनों में आपके लिए टारगेट्स क्या रहेंगे, इस कॉइन के अपडेट क्या है, ओवरऑल सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की ताकि वहाँ पर उनको proper guidance, proper strategy share की जाएगी, Chat access रहेगा, क्रिप्टो क्वेरीज रिजॉल्व की जाएगी, सिग्नल शेयर किए जाएंगे और भी बहुत सारे benifits रहेंगे। तो जो इंटरेस्टेड है क्रिप्टो में लूज पैसा लूज नहीं करना चाहते वो इंस्टा पर डी एम करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा के लिंक डिस्क्रिप्शन में। Currently coin zero point zero nine two पर ट्रेड कर रहा है। ये फिफ्टीन मिनट का चार्ट ओपन है। आज इसने zero point zero nine zero four वाला एरिया लो बनाया। डेली का चार्ट ओपन करते हैं। एफ टी एक्स कोलैप्स के टाइम पे इस कॉइन ने zero point zero seven four वाला लो बनाया था और वहाँ पर इसे zero point zero seven five वाला सपोर्ट देखने को मिला। ऊपर की तरफ नाइन वाला एरिया इसको रेजिस्टेंस फेस करने को मिल रहा था, जिसे करेंटली इसने ब्रेक करके सपोर्ट मेंटेन किया है। नाइन वाला एरिया जो है इसके लिए अभी करेंटली सपोर्ट एरिया, जिससे ऊपर अभी पिछले दस बारह दिनों से इसकी डेली क्लोजिंग देखने को मिल रही है। ऊपर की तरफ one zero six zero point one zero six वाला एरिया इसको रेजिस्टेंस फेस करने को मिल रहा है, जिसे इसने एक आध बार ट्राई किया है। एंट्री की बात करते हैं तो एक अच्छे लोवेस्ट प्राइस पर ये कॉइन हमें करंटली देखने को मिल रहा है। सेवन फोर वाले एरिया से ऑलमोस्ट अभी तक इस कॉइन में ट्वेंटी परसेंट की रिकवरी देखने को मिली है, लेकिन एक अभी भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी इस कॉइन के अंदर है। तो जो लोग एंट्री देख रहे हैं उनके लिए ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो यानी यहाँ से भी हम थोड़ा सा और वेट करेंगे करेक्शन का, और zero point zero nine zero वाला जो एरिया है, जो इसका सपोर्ट एरिया है, उस एरिया पर हम एंट्री लेंगे। एंट्री अस्सी परसेंट पार्ट से लेनी है, जो भाई आप अमाउंट लगाना चाहते हैं उसके अस्सी परसेंट पार्ट से zero point zero nine zero वाले एरिया पर लेनी है। उसके बाद थोड़ा और अगर करेक्शन देखने को मिलता है, थोड़ा और यहाँ पर इस कॉइन में अगर डिस्काउंट मिलता है तो zero point zero eight four वाला जो एरिया वहाँ पर आपको ट्वेंटी परसेंट पार्ट से एंट्री लेनी है। इस टाइप से एटी ट्वेंटी के रेशो में आपको zero point zero nine zero और zero point zero eight four पर एंट्री लेनी है। एक बहुत अच्छे लेवल पर लोवेस्ट प्राइस पर आपके इस कॉइन में एंट्री हो जाएगी। दूसरा टारगेट्स की बात करते हैं, जो लोग ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से एंट्री लेंगे यानी क्विक प्रॉफिट अर्न करने के पर्सपेक्टिव से एंट्री लेंगे तो इस कॉइन में नॉर्मली ट्वेंटी थर्टी परसेंट के ब्रेकआउट्स होते रहते हैं कुछ डे डिस्टेंस पर। इस टाइप के ब्रेकआउट हमने इसमें मेज़र किए हैं, यानी कि यहाँ पर अगर देखें तो एट वाले एरिया से इस कॉइन ने ऑलमोस्ट इलेवन वाला एरिया ट्राई किया था, यानी कि मिनिमम थर्टी परसेंट से ज़्यादा का ब्रेकआउट था। उसके बाद फिर करेक्शन था, उसके बाद प्राइस ऑलमोस्ट नाइन वाले एरिया तक आ गई थी, फिर वापस मूवमेंट देखने को मिला जो कि ऑलमोस्ट ट्वेंटी परसेंट का था। तो इस टाइप के ब्रेकआउट्स कुछ डे डिस्टेंस पर होते रहते हैं। तो ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव वालों के लिए ज़ीरो पॉइंट वन वन वाला एरिया टारगेट रहेगा, जहां पर आपको sixty percent part sell out करना, उसके बाद ज़ीरो पॉइंट वन टू जहां पर forty percent part sell out करना। इस टाइप से सिक्सटी फोर्टी के रेशो में आपको सेल आउट करके प्रॉफिट बुक करना है।
इसके बाद सेकंड टारगेट जो है शॉर्ट टर्म वालों के लिए अगर टारगेट की बात करें zero point zero one three five वाला टारगेट रहेगा शॉर्ट टर्म में। जो भी एरियाज़ मैं आपको बता रहा हूँ उनकी आपको सेल लिमिट ज़रूर लगानी है। जब भी इस टाइप के ब्रेकआउट होते हैं तो हमें मिस नहीं करना है, कभी हमें कैच नहीं कर पाते हैं, कभी हम चार्ट्स वगैरह फॉलो नहीं कर पाते, तो हमें जो हमारी जो सेल लिमिट रहती है उससे हमें बेनिफिट होगा। जब भी इस टाइप के ब्रेकआउट होंगे तो हम उसको कैच कर पाएंगे और हमारा एरिया हिट होगा और हम सेल आउट करके प्रॉफिट बुक कर पाएंगे। तो सेल लिमिट आपको ज़रूर लगानी है। दूसरा जो लॉन्ग टर्म में होल्ड करते हैं, जिनका लॉन्ग टर्म का पर्सपेक्टिव है, उनके लिए भी ये कॉइन एक अच्छा कॉइन है, जिसमें आप आने वाले दिनों में अगर मिनिमम वन ईयर का या वन एंड हाफ ईयर का आपका पर्सपेक्टिव है तो आप इस कॉइन को मिनिमम फोर्टी से लेकर सिक्सटी सेंट के बीच में आराम से ट्रेड करता हुआ देखेंगे। बी टी सी और मार्केट अगर अच्छा रिकवर होता है, B T C minimum twenty year से लेकर थर्टी टू थर्टी फोर पर भी ट्रेड करता है, तो ये कॉइन आपको फोर्टी सेंट से ऊपर आराम से ट्रेड करता हुआ दिख जाएगा। बाकी जो नए इन्वेस्टर है वो हमारी Premium Membership में ज़रूर इनरोल करें ताकि वो क्रिप्टो लॉसेस से बच पाएँ, ओवर ट्रेडिंग मैनेज कर पाएंगे, क्या मार्केट में स्ट्रेटजी फॉलो करनी है, किस टाइप का माइंडसेट रहेगा, money management, risk management skill कैसे डेवलप करनी है, सारी चीज़ें वहाँ पर सीखने को मिलेगी। तो जो इंटरेस्टेड है वो इंस्टा पर डी एम करके ज्वाइन कर सकते हैं, इंस्टा के लिंक डिस्क्रिप्शन में। बाकी यहाँ पर बाय और सेल खुद के रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे, वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज से है ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। वीडियो अच्छा लगा लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस टाइप के वीडियो आपको रेगुलर बेसिस पर मिलते रहे। Thank you.